तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और इस वीडियो में आप देखने वाले हैं लेसन वन, जो मैंने रिसेंटली दो वीडियो अपलोड किया था क्लास नाइन्थ का फर्स्ट चैप्टर का, जो हमारे आसपास के पदार्थ नाम का जो चैप्टर था, उसको दो पार्ट में मैंने उसको कंप्लीट कराया था। उसका इस वीडियो में आप ऑब्जेक्टिव देखने वाले हैं, वन बाई वन करके मिलाइएगा। अगर दो वीडियो हमारा देखे होंगे ना, बहुत बढ़िया से समझे होंगे, तो ये ऑब्जेक्टिव करना आपके लिए बिल्कुल आसान बन जाएगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं वो ऑब्जेक्टिव का कौन सा ऐसा प्रश्न है जिसको आप अभी फिलहाल देखने वाले हैं। तो लेट्स गो टू स्टार्ट। यहाँ से शुरू होता है आपका पहला लेसन, हमारे आसपास के पदार्थ का ऑब्जेक्टिव, और यहाँ से है आपका पहला प्रश्न, निम्न में से कौन पदार्थ का एक उदाहरण है। क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। दिया गया ऑप्शन है शीत, दूसरा है स्नेह, तीसरा है वायु और चौथा है घृणा। अब आप इसमें देखिए कि कौन एक पदार्थ का उदाहरण है। मैंने रिसेंटली वीडियो जो अपलोड किया था उसमें बताया था कि पदार्थ किसे कहते हैं। तो अगर आप देखे होंगे तो सही उत्तर चुनेंगे ऑप्शन ग, वायु एक पदार्थ का उदाहरण है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है गैसों में विसरण का एक उदाहरण है। गैसों का विसरण बोले तो यानी कि ऐसा गैस बताइए जो एक जगह से दूसरे जगह फैलकर चला जाए। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए क उत्तर सही होगा, इत्र के सुगंध का हवा में फैलना। जब आप परफ्यूम लगाकर चलते हो ना, तो आप पूछिएगा बगल वाले से, या नहीं भी पूछेंगे तो वो बता देगा कि लग रहा है कि तुम परफ्यूम मारा है। क्यों? परफ्यूम के जो छोटे-छोटे कण होते हैं ना, वो क्या होते हैं ना, वायुमंडल में फैल जाते हैं और उसकी नाक तक जब पहुंचती है तो वो पता लगा लेता है कि हाँ ये पक्का परफ्यूम मारा है। ठीक है ना। अब ज़रा बताइए, दूसरा ऑप्शन पर अगर हम लोग ध्यान देंगे तो स्याही का पूरे पानी में फैलना, पानी में जब फैलेगा तो वायुमंडल में थोड़ी ना जा रहा है। कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल को पानी में डालना, इससे क्या होगा, पानी में ना रहेगा। और तीसरा है कि चौथा है जो इनमें से कोई नहीं तो ये तो होगा ही नहीं। तो दो ख जो ऑप्शन है और ग है, इस पर थोड़ा विचार कीजिए। तो ये क्या है, ये पानी में ही रह जा रहा है, लेकिन हवा में कौन फैल रहा है, इत्र का सुगंध। इसलिए इत्र का सुगंध का हवा में फैलना इज द राइट आंसर. ठीक है, अब अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न क्या करें, गैस का द्रव में परिवर्तन कहलाता है। देखिए हमने क्या बताया था रिसेंटली जो वीडियो अपलोड किया था कि ठोस, जब ठोस द्रव में बदलता है ना, तो ठोस का द्रव में बदलने की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, गलन कहते हैं। ठीक है, और यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि जब गैस द्रव में बदलेगा तो परिवर्तन क्या कहलाता है, अब बताइए। तो तीन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ग, यहाँ पर संघनन कहलाता है। क्योंकि हमने ये भी बताया था कि जब गैस द्रव में बदलता है तो बदलने की यह प्रक्रिया संघनन कहलाती है। ठीक है ना।
अब देखिए, अब यहाँ अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है निम्न में किसका घनत्व सबसे अधिक होता है? तो मैंने बताया भी था कि सबसे ज़्यादा घनत्व वाला ठोस ही होता है, इसलिए ऑप्शन क इज द राइट आंसर। अब यहाँ देखिए पांचवा प्रश्न, किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा अधिकतम होती है, बताइए। तो यहाँ पांचवा का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ग, इसमें अणुओं की ऊर्जा अधिक होती है। क्यों? क्योंकि इसमें घनत्व कम होता है, इसके कण जो होते हैं ना, गैस के जो कण होते हैं ना, बिल्कुल स्वतंत्र होते हैं, ठीक है ना, इसलिए इनकी काइनेटिक एनर्जी अधिक होती है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर देखिए छठा नंबर प्रश्न देखेंगे, किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा सबसे कम होती है, बताइए। तो छः का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन क, ठोस, क्योंकि इसके जो कण होते हैं ना एक दूसरे के काफ़ी समीप होते हैं, अर्थात इनका घनत्व अधिक होता है, ठीक है। यहाँ अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न कह रहा है, यहाँ पर थोड़ा सा मैं ले लूँ, हाँ अगला प्रश्न है, पदार्थ के किस अवस्था में अंतराणुक बल प्रबलतम होता है? अंतराणुक मतलब दो अणुओं के बीच का जो अंतर है वो काफ़ी बलवान होता है, मजबूत होता है। तो जब जिसका घनत्व तो अधिक होगा तो उसके बीच जो अंतराणुक बल होगा वो काफ़ी क्या होगा, मजबूत होगा, इसलिए ऑप्शन क इज द राइट आंसर, ठोस का होगा, ठीक है ना, क्योंकि इन दो ठोस के अंदर जो एक कण दूसरे कण के जो काफ़ी नज़दीक होते हैं उनका अंतराणु बल दो अणुओं के बीच जो अंतर होता है ना वो काफ़ी मजबूत होता है, ठीक है ना, मजबूती के साथ एक दूसरे के साथ चिपका हुआ रहता है, इसलिए सात का क सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न क्या कर रहा है, निम्न में किसमें कणों की अधिकतम गति होती है, ठीक है ना, जिसमें कणों की अधिकतम गति होती है, यानी कौन से ऐसे पदार्थ है, जैसे ठोस है कि द्रव है कि गैस है कि इनमें से कोई नहीं, तो इनमें से कोई नहीं हटा दीजिए, ठीक है ना। अगर लगता है कि इसमें से कोई नहीं है तो कोई नहीं चुनेंगे, लेकिन आप ठोस द्रव गैस में आप विचार कीजिए, ध्यान से विचार कीजिए कि ठोस के जो कण है वो सबसे ज़्यादा गति में रहते हैं कि द्रव का कि गैस का, बताइए। तो आठ का सही उत्तर हो जाएगा गैस का, ग ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें के जो कण होते हैं ना एक दूसरे के एक दूसरे से काफ़ी स्वतंत्र अवस्था में होते हैं और काफ़ी गतिशील होते हैं, इसलिए ऑप्शन ग सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, जल का क्वथनांक है, जल का क्वथनांक कितना है बताइए, जिस पर उबलना प्रारंभ कर दें, ठीक है। तो जल का क्वथनांक हो जाएगा आपका, यहाँ पर डिग्री सेल्सियस में दिया है तो ऑप्शन ख हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। अब अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है शुद्ध जल का क्वथनांक होता है, बताइएगा शुद्ध जल का क्वथनांक कितना होता है। हाँ एक और चीज़ मैं यहाँ बता दूं, केल्विन को जब सेल्सियस में बदला जाता है ना तो क्या किया जाता है, दो सौ तिहत्तर घटा दिया जाता है, ठीक है। लेकिन जब सेल्सियस को केल्विन बदला जाता है तो दो सौ तिहत्तर जोड़ दिया जाता है। तो आप बताएंगे यहाँ पर, चाहे डिग्री सेल्सियस के व्यू से बताइए चाहे केल्विन के व्यू से बताइए, यहाँ पर बताइए सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ग तीन सौ तिहत्तर के, ठीक है। अब यहाँ अगला प्रश्न है बर्फ का गलनांक, ठीक है। तो बर्फ तो सीधी सी बात है कि जीरो डिग्री सेल्सियस पर भी गलना प्रारंभ कर देता है, पिघलना प्रारंभ कर देता है, इसलिए ऑप्शन ग। यह दो सौ तिहत्तर के, दो सौ तिहत्तर के दिया है और इसको डिग्री सेल्सियस में बदलेंगे तो दो सौ तिहत्तर घटा देंगे तो जीरो डिग्री सेल्सियस में आ जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर ऑलरेडी जीरो डिग्री सेल्सियस कहिए या दो सौ तिहत्तर के कहिए, इसलिए ग्यारह का सही उत्तर हो जाएगा ग, ठीक है। अब यहाँ अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न क्या है कि 300 के तापक्रम बराबर है, यहाँ पर कन्वर्ट करने को दिया है। 300 के में से हमने क्या बताया कि जब केल्विन को सेल्सियस में बदला जाता है तो ऑप्शन सेल्सियस में दिया है, डिग्री सेल्सियस में, तो 300 के में से सीधी सी बात है कि दो सौ तिहत्तर घटा दीजिए, जितना बचेगा उतना आपका उत्तर हो जाएगा। तो 300 के को अगर कन्वर्ट करेंगे डिग्री सेल्सियस में तो क्या हो जाएगा बताइए। 300 में से 300 के में से दो सौ तिहत्तर घटाएंगे तो क्या बचेगा, आप कैलकुलेशन करके बताइए। तो 12 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन क, ठीक है, ऑप्शन क 27 डिग्री सेल्सियस। अगला प्रश्न देखेंगे। अब देखिए 25 डिग्री सेल्सियस दे दिया है, 25 डिग्री सेल्सियस दे दिया है। अब इसमें कह रहा है कि केल्विन में ऑप्शन दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, दो सौ तिहत्तर तुरंत जोड़ देंगे। जब दो सौ तिहत्तर जोड़ेंगे तो दो सौ तिहत्तर में 25 जुड़ेगा तो कितना आएगा, 13 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ग, दो सौ अंठानवे आ जाएगा केल्विन में, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे ज़रा, गर्म भोजन या इत्र की गंध दूर तक किस कारण से फैल जाती है बताइए। तो थोड़ा देर पहले ही हम लोगों ने विसरण के कारण समझा था, जो इत्र की गंध दूर तक फैल जाती है। तो यहाँ देखिए भोजन गर्म या इत्र की गंध दूर तक किस कारण से फैल जाती है, तो ऑप्शन क इज द राइट आंसर, विसरण के कारण, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखेंगे पंद्रह, जीरो डिग्री सेल्सियस पर जल की भौतिक अवस्था क्या होगी बताइए। जीरो डिग्री सेल्सियस पर क्या हो जाएगा बताइएगा। चार ऑप्शन दिए गए हैं, विलयन, तरल, गैस, ठोस। तो पंद्रह का सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन घ, ठोस, ठीक है ना। अब देखिए बीईसी का पूरा नाम क्या है, ऑप्शन दिया हुआ है Bose Einstein condensate, Bose Einstein condensate के ब्यूरो आइंस्टाइन कंडेंसेट के बोर आइंस्टाइन कंडेंसेट। तो आप पढ़े होंगे। देखिए ये बीईसी क्या है, पदार्थ की पांचवी अवस्था है। पदार्थ की चौथी अवस्था क्या है, प्लाज्मा, और पदार्थ की पांचवी अवस्था क्या है, बीईसी। और उसी को पूछ रहा है कि बीईसी क्या है, ठीक है ना। तो बीएससी का पूरा नाम बताना है आपको, तो बताइए। सोलह का सही उत्तर हो जाएगा आपका ख, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, जो मैंने रिसेंटली जो वीडियो अपलोड किया था तो उसमें मैं बताया, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, ठोस का द्रव में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। लो, यहाँ पर तो वही क्वेश्चन आ गया जो मैं थोड़ा देर पहले इसी पर चर्चा कर रहा था। ठोस का द्रव में बदलना क्या कहलाता है, सीधी सी बात है, गलन कहलाता है। और जिस ताप पर ठोस द्रव में बदल जाता है उसे हम लोग उसका गलनांक कहते हैं। तो गलनांक तो होगा नहीं, क्योंकि गलनांक भी दिया है गलन भी दिया है, तो गलन में और गलनांक में फर्क है, जो मैंने वीडियो में इसके बारे में बहुत बढ़िया से चर्चा किया। उस वीडियो को अगर आप देखे होंगे तो एकदम ऑप्शन तो धड़ाधड़ आप लगा रहे होंगे। एनीवे, ठोस का द्रव में बदलने की प्रक्रिया कहलाती है गलन, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि जिस ताप पर ठोस पिघल कर द्रव बन जाता है उसे क्या कहते हैं, लो।
हमने वहीं अभी थोड़ा देर पहले यही चर्चा कर रहा था, फिर वही क्वेश्चन भी आ गया। जिस ताप पर ठोस पिघल कर द्रव बन जाता है, तो जिस ताप पर ठोस पिघल कर द्रव बन जाता है उसे हम लोग उसका गलनांक कहते हैं, इसलिए ऑप्शन क इज द राइट आंसर।
तो देखा ना कितना जबरदस्त क्वेश्चन था, और ये क्वेश्चन आप पूरा जो है ना पूरा का पूरा दिमाग में बैठा लीजिएगा ताकि आपके एग्जाम में जब इस तरीके का प्रश्न देखने को मिले तो सबसे पहले आप बना करके आए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।